कि आज की इस हैट्रिक ने 24 की हैट्रिक की गारंटी दे दी है।
नमस्कार, मैं हूं परवीन और आप सभी का हमारी स्पेशल रिपोर्ट में बहुत बहुत स्वागत है। राजस्थान में BJP ने चुनावी रण जीत लिया। 199 विधानसभा सीटों पर हुए चुनाव में BJP को 115 सीटों पर जीत मिली है और कांग्रेस ने उनहत्तर सीटों पर जीत हासिल की है। कांग्रेस के मौजूदा मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने हार मान ली और उन्होंने राज्यपाल को अपना इस्तीफा भी सौंप दिया है। कहा जा रहा है कि राजस्थान में BJP की चुनावी जीत में इसके दिग्गज नेताओं की अच्छी खासी भूमिका रही है। हालांकि BJP ने किसी भी सीएम के चेहरे को लिए बिना यहां पर किसी भी सीएम चेहरे का ऐलान नहीं किया था। सीएम चेहरे के बिना चुनाव लड़ा गया था, इसलिए अब सवाल यह है कि यहां पर आखिर कौन मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठेगा। यह बड़ा सवाल है और यह सवाल काफी अहम है। Vasundhara Raje की दावेदारी यहां पर काफी मजबूत मानी जा रही है, लेकिन सवाल यह भी उठ रहा है कि Vasundhara Raje की दावेदारी कितनी मजबूत है। तो चुनाव जीतने के बाद क्या बोली Vasundhara Raje सिंधिया, पहले वो सुन लेते हैं।
तो सबसे पहले राजस्थान की ये जो शानदार जीत है, ये माननीय हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, जिनका मंत्र था ये सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, ये उसकी जीत है। उनकी दी हुई गारंटी की जीत है। ये जीत हमारे माननीय केंद्रीय मंत्री होम मिनिस्टर अमित शाह जी की रणनीति की जीत है और ये जीत हमारे माननीय अध्यक्ष श्री नड्डा जी के कुशल नेतृत्व की जीत है।
तो पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के नतीजे जो हैं वो सबके सामने आ चुके हैं, लेकिन इन पांचों राज्यों में सबसे अहम राज्य था राजस्थान, जो इस पर कांग्रेस जो थी उसका कब्जा था और यहां पर गहलोत सरकार ने अच्छा काम किया था, लेकिन उसके बावजूद यहां पर गहलोत सरकार को हार का मुंह देखना पड़ा। राजस्थान की दो बार के मुख्यमंत्री रह चुकी Vasundhara Raje सिंधिया के बारे में कहा जा रहा है कि वो आला कमान की पसंद नहीं है। जी हां, इसलिए ये सवाल उठ रहा है कि वो नहीं तो कौन। वसुंधरा पूरे चुनाव में राज्य के उन नेताओं में से एक हैं जिन्होंने अपनी सीट से बाहर जाकर BJP उम्मीदवारों के लिए प्रचार किया। कांग्रेस के मौजूदा सीएम Ashok Gehlot तो ये तक कहते रहे कि वसुंधरा ही BJP की चेहरा हैं, लेकिन कई लोग दावा करते हैं कि BJP आलाकमान और Vasundhara Raje के रिश्ते बेहतर नहीं रहे हैं। वसुंधरा के बारे में यह भी कहा जाता है कि आरएसएस में उनकी अच्छी पैठ नहीं है, लेकिन वसुंधरा राजस्थान की दो बार की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। कहा जा रहा है कि उनके 50 करीबी नेताओं ने पार्टी की तरफ से चुनाव लड़ा है और इनमें से ज्यादातर को जीत मिली है। और अब ये सभी जो विधायक जो जीत कर विधायक आए हैं, जिन्हें बताया जा रहा है कि 20 से ज्यादा विधायकों ने आज Vasundhara Raje सिंधिया से जयपुर में उनके घर पर मुलाकात भी की है। तो इधर जो दूसरे सीएम पद के दावेदार हैं वो दिल्ली आ चुके हैं और दिल्ली में यहाँ पर पीएम मोदी, अमित शाह और जेपी नड्डा से मुलाकात कर रहे हैं। यहाँ पर राजस्थान में जो सीएम पद को लेकर जो पेच है वो फंसा हुआ नजर आ रहा है।
आपको बता दें कि यहाँ पर वसुंधरा राजे सिंधिया के अलावा गजेंद्र सिंह शेखावत जो मोदी सरकार में मंत्री हैं, अमित शाह और नड्डा के करीबी हैं, साथ ही वसुंधरा के सबसे बड़े विरोधी माने जाते हैं। शेखावत के साथ वसुंधरा का टकराव नया भी नहीं है। 2018 में जब वसुंधरा राज्य की सीएम थी तो उनके विरोध के चलते ही गजेंद्र सिंह शेखावत राजस्थान के प्रदेश अध्यक्ष नहीं बन पाए थे और इस बार भी वो फिर वसुंधरा की परेशानी बढ़ा सकते हैं। दावा किया जा रहा है कि चुनाव नतीजे आने के बाद गजेंद्र सिंह शेखावत दिल्ली पहुंच गए हैं, जहां उन्होंने जेपी नड्डा और अमित शाह से मुलाकात की। शेखावत के बारे में कहा जाता है कि वो अपनी दावेदारी छोड़ने को तैयार हैं, लेकिन चाहते हैं कि Vasundhara Raje को सीएम ना बनाया जाए। जहां इस शर्त पर उन्होंने कहा है कि वो सीएम पद की दावेदारी छोड़ सकते हैं। और यहां पर तीसरी उम्मीदवार जो है वो है दिया कुमारी, राज परिवार से आती हैं, बड़ा चेहरा है, उन्हें भी सीएम की रेस में आगे माना जा रहा है। राजस्थान में सीएम वसुंधरा नहीं तो कौन के सवाल के जवाब में अक्सर जो नाम आता है वो दिया कुमारी का है। राजसमंद की सांसद दिया कुमारी भी Vasundhara Raje की तरह राज परिवार से आती हैं और उन्हें पीएम नरेंद्र मोदी समेत पूरे BJP आलाकमान का पसंदीदा माना जाता है। इसके बाद नंबर आ रहा है बाबा बालकनाथ का। जी हां, बाबा बालकनाथ भी राजस्थान के सीएम बन सकते हैं, इस तरह के कयास और अटकलें लगाई जा रही हैं। और ये जो जो सुर्खियां बाबा बालकनाथ बटोर रहे हैं वो ये भी कहा जा रहा है कि वो राजस्थान के योगी आदित्यनाथ की तरह ही मुख्यमंत्री बनेंगे। अलवर जिले की तिजारा सीट पर BJP उम्मीदवार और रोहतक स्थित अस्थल बोहरा नाथ आश्रम के महंत हैं। बोहर मठ के आठवें महंत को यहां उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ की तरह देखा जा रहा है। माना जा रहा है कि BJP आलाकमान उन्हें राजस्थान की सीएम की कुर्सी दे सकता है। उनका नाम सीएम के दावेदार के तौर पर तेजी से उभरा है। बाबा बालकनाथ ये कांग्रेस के इमरान खान के खिलाफ मैदान में थे। इस सीट पर खुद यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने चुनाव प्रचार किया था। यहीं पर उन्होंने भारत के कट्टरपंथियों को हमास से जोड़ते हुए इजराइल के पक्ष में बयान दिया था। बाबा बालकनाथ अलवर लोकसभा सीट से भारी बहुमत से जीत चुके हैं। जी हां, बाबा बालकनाथ भी सीएम पद की रेस में माने जा रहे हैं और गजेंद्र सिंह शेखावत पार्टी के भीतर Vasundhara Raje के विरोधी माने जाते हैं। जोधपुर जोधपुर सीट पर सीएम Ashok Gehlot के बेटे वैभव गहलोत को हराने वाले शेखावत केंद्र में मंत्री हैं। शेखावत गहलोत से टकराते रहे हैं, दोनों एक दूसरे के खिलाफ तीखी प्रतिक्रिया जाहिर करते देखे गए हैं। शेखावत पर गहलोत सरकार को गिराने की कोशिश करने का भी आरोप लगता रहा है। गजेंद्र सिंह शेखावत उस समय विवादों में आ गए थे जब उनकी कांग्रेस नेता भंवरलाल शर्मा के साथ कथित ऑडियो सीडी क्लिप जो था वो प्रकरण काफी चर्चा में रहा था। इसमें शर्मा, विधायक विश्वेंद्र सिंह और गजेंद्र शेखावत की बातचीत होने का दावा किया गया था। राजस्थान की सबसे हॉट सीट कही जाने वाली जोधपुर लोकसभा सीट और मुख्यमंत्री Ashok Gehlot के गढ़ कहे जाने वाले क्षेत्र में कांग्रेस को पटखनी देने वाले गजेंद्र सिंह शेखावत केंद्र में कैबिनेट मंत्री हैं।
जी हाँ, ये भी सीएम पद की रेस में माने जा रहे हैं, लेकिन इन्होंने शर्त रखी है कि अगर Vasundhara Raje सिंधिया को सीएम नहीं बनाया जाता तो वो इस रेस से बाहर हो सकते हैं। इधर यहाँ पर कोटा से ओम बिरला फिलहाल लोकसभा के स्पीकर हैं, उन्हें भी सीएम पद की रेस में छुपा हुआ रुस्तम माना जा रहा है। उन्हें BJP और संघ के बड़े नेताओं का करीबी और विश्वास पात्र समझा जाता है। बिरला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह के काफी करीबी हैं। वो 2003 से लेकर 2008 तक के दौरान Vasundhara Raje के मुख्यमंत्री रहने के दौरान संसदीय सचिव रहे हैं। वो 2008 और 2013 में विधानसभा चुनाव जीत चुके हैं। 2014 में उन्होंने लोकसभा चुनाव का टिकट मिला था और इस चुनाव में और 2019 के लोकसभा चुनाव में भी उन्हें जीत मिली। बिरला खुद को लो प्रोफाइल रखते हैं, लेकिन उनकी जमीनी पकड़ मजबूत है। साथ ही वो पार्टी और संघ में मजबूत पकड़ रखते हैं। माना जा रहा है कि पार्टी आलाकमान उनके नाम पर भी एकमत हो सकता है। तो यहाँ पर तीन तो यही कैंडिडेट हो गए हैं, तीन से चार कैंडिडेट जो लगातार यहाँ पर सीएम पद की रेस में बने हुए हैं और इसने BJP में संकट खड़ा कर दिया है। राजस्थान विधानसभा में विपक्ष के नेता राजेंद्र सिंह राठौर इस बार शुरू से कहते आ रहे थे कि BJP को इस बार सत्ता में आने से कोई नहीं रोक सकता है। राठौर राजस्थान यूनिवर्सिटी के चर्चित छात्र नेता रह चुके हैं। अड़सठ साल के राठौर पार्टी के उतार चढ़ाव में साथ रहे हैं। BJP के अंदर उनकी लचीली राजनीतिक शैली ने ही उन्हें प्रासंगिक और सीएम पद का दावेदार बनाए रखा है। Vasundhara Raje के मुख्यमंत्री कार्य जो कार्यकाल था दोनों ओर, उसमें वो पावरफुल मंत्री रहे, लेकिन जैसे ही दिल्ली में BJP का शक्ति संतुलन नए सिरे से तय हुआ तो वो दिल्ली के करीब हो गए और कांग्रेस की सरकार बनने पर वो उपनेता प्रतिपक्ष बनाए गए थे। नेता प्रतिपक्ष गुलाब चंद कटारिया भी रहे हैं। कटारिया असम का राज्यपाल बनने पर राठौर को कुछ समय बाद ही नेता प्रतिपक्ष बना दिया गया था। राजस्थान की राजनीति में भैरव सिंह शेखावत और Ashok Gehlot की शैली वाली राजनीति में वो काफी फिट हैं और लोगों से उनका जुड़ाव भी काफी सशक्त है। और यहाँ पर ऐसे में विश्लेषक कहते हैं कि उन्नीस सौ तिरानवे में BJP में शामिल हुए राठौर भैरव सिंह शेखावत के विश्वास पात्र रहे हैं और उनके मंत्रिमंडल में स्वास्थ्य मंत्री भी बने थे। बाद में वो Vasundhara Raje के भरोसेमंद हो गए। अब वसुंधरा के खिलाफ BJP आलाकमान के नजदीक है। कुल मिलाकर जातिगत समीकरणों के माहिर माने जाते हैं, जोड़ तोड़ की राजनीति के वो उस्ताद माने जाते हैं, तो वो भी यहाँ पर सीएम पद की रेस में शामिल हैं। इधर अर्जुन मेघवाल का नाम भी यहाँ पर सीएम पद में आगे दिखाई दे रहा है, या कहें उनका नाम भी शामिल है। BJP का दलित चेहरा है। अगर कांग्रेस ने पिछड़ी जाति के आने वाले Ashok Gehlot को मुख्यमंत्री बनाए रखा तो BJP अर्जुन मेघवाल पर दांव लगा सकती है। पूर्व आईएएस और केंद्रीय कानून और न्याय मंत्री अर्जुन मेघवाल को बीकानेर से वो सांसद हैं और पार्टी के दलित चेहरा भी हैं। उनके खास उनके साथ जो खास बात यह है कि राजस्थान के दलितों में उनकी जाति के सबसे अधिक वोट हैं और ब्यूरोक्रेसी में रहने वाले अर्जुन मेघवाल जमीन से जुड़े नेता माने जाते हैं। प्रदेश में अपनी बिरादरी के अकेले ऐसे व्यक्ति हैं जो उस पद तक पहुंचे हैं जहां कभी बी आर अंबेडकर रहे थे।
और ऐसे में जब वो BJP में आए तो इसमें कांग्रेस की तरह अनुसूचित जाति के नेताओं की लंबी भीड़ नहीं थी, लिहाजा उन्हें तेजी से आगे बढ़ने का मौका मिला और अपने दोस्ताना स्वभाव से जगह बनाने में कामयाब रहे। पिछले दिनों जब एक दलित को मुख्य सूचना आयुक्त बनाया गया तो BJP ने इसका श्रेय लिया था। उन्होंने इसका विरोध करने वाली कांग्रेस के बारे में कहा था कि ये नहीं चाहती कि कोई दलित इस पद पर बैठे, इसलिए हो सकता है कि वो पार्टी के दलित चेहरे अर्जुन मेघवाल को सीएम बना सकती है, क्योंकि BJP ने द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति बनाकर ये दिखाया है कि वो आदिवासियों की हितैषी पार्टी है। BJP अब अपनी ओबीसी दलित गोलबंदी को और मजबूत कर सकती है और जिसका असर 2024 के चुनावों पर भी पड़ सकता है। अश्विनी वैष्णव भी यहां पर सीएम पद की रेस में शामिल हैं। पार्टी के दिग्गज नेताओं के मुकाबले नए उभरते नेता भी सीएम पद की रेस में हैं, लेकिन BJP से जुड़ाव रखने वाले BJP आला कमान के करीबी और राजस्थान के स्थानीय पार्टी नेता भी कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री कौन होगा इसका अभी कोई संकेत नहीं है। उनका कहना है ये सिर्फ नरेंद्र मोदी या अमित शाह जानते हैं कि कौन मुख्यमंत्री होगा। हरियाणा में भी मनोहर लाल खट्टर, यूपी में योगी आदित्यनाथ, असम में हिमंता बिस्व शर्मा या उत्तराखंड में पुष्कर सिंह धामी को सीएम बनाए जाने से पहले किसी को यह पता नहीं था कि कुर्सी उन्हें दी जा रही है। और हो सकता है कि सीएम पद के दावेदारों के लिए चर्चा में आ रहे नामों को दरकिनार करते हुए कोई नया नाम चौंकाने वाला सामने आ जाए। जी हां, अश्विनी वैष्णव को भी इसी तरह का सीएम बना दिया जाए, इससे भी इनकार नहीं किया जा सकता है। BJP आलाकमान बिल्कुल उल्टा दांव भी खेल सकता है, ये भी कहा जा रहा है, क्योंकि अभी राष्ट्रपति आदिवासी है तो उपराष्ट्रपति ओबीसी समुदाय से आता है। खुद प्रधानमंत्री मोदी ओबीसी समुदाय से आते हैं, तो ये भी हो सकता है कि वो राजस्थान के लिए दलित कैंडिडेट के बजाय किसी ब्राह्मण या ठाकुर कैंडिडेट को चुने। और इन नामों के अलावा यहाँ पर भूपेंद्र यादव, यूपी में चुनाव की डोर थामने वाले सुनील बंसल, ओम माथुर भी शामिल हैं। हालांकि ओम माथुर की उम्र काफी ज्यादा है, लेकिन बीच-बीच में उनका नाम भी सामने आ चुका है। फिलहाल राजस्थान के सीएम पद के लिए नाम जो हैं वो तमाम नाम सामने आ रहे हैं, लेकिन नरेंद्र मोदी और अमित शाह के काम करने के स्टाइल को देखकर लग रहा है कि कोई चौंकाने वाला फैसला सामने आ सकता है। तो अब देखना यह होगा कि कौन सा नाम सामने आता है। इधर राठौर Vasundhara Raje की दोनों सरकारों में काफी ताकतवर मंत्री रहे, लेकिन केंद्र में BJP के अंदर बदले शक्ति संतुलन को देखते हुए वो दिल्ली के करीब हो गए, इसलिए सीएम पद के लिए उनकी दावेदारी भी काफी मजबूत मानी जा रही है। तो लगातार यहां पर सीएम पद की रेस में कई नाम सामने आ रहे हैं। अब देखना यह होगा कि पीएम मोदी किस नाम पर मोहर लगाते हैं। तो ये थी हमारी स्पेशल रिपोर्ट। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और शेयर करें। देखते रहिए db live. नमस्कार।